Hello everyone, my name is Gaurav. जैसा कि आपसे को पता है, हम यहाँ पर 11th क्लास की जो टेक्स्ट बुक्स है उसका चैप्टर नंबर 5 को हम डिस्कस कर रहे हैं। और चैप्टर नंबर 5 के अंदर आज का जो हमारा टॉपिक है, जरा उसके बारे में बात करें हम यहाँ पर, तो आज हम बात करेंगे जो हमारे कॉम्प्लेक्स नंबर होते हैं उनके मॉड्यूलस, यस, उनके मॉड्यूलस और उसके कॉन्जुगेट कैसे निकाले जा सकते हैं और उनके बीच में क्या रिलेशनशिप है, वो सारी चीजें देखने वाले हैं। क्लियर? देखिए, मैं बात करूं कॉम्प्लेक्स नंबर से रिलेटेड, देखिए कॉम्प्लेक्स नंबर के बारे में हम पहले भी देख चुके हैं, यदि आपने वो नहीं देखा तो हमारी प्रीवियस वाले वीडियो लेक्चर्स के अंदर देख सकते हैं। और लास्ट वाले वीडियो लेक्चर्स के अंदर हमने कॉम्प्लेक्स नंबर के जो आपके पास होते हैं ऑपरेशन, जैसे like addition, subtraction, multiplication, divide, yes, और इसके साथ साथ बात करें यहाँ पर जो थ्योरम्स अप्लाई होती है, या फिर मैं बात करूं यहाँ पर बात करें यहाँ पर जो आइडेंटिटीज लगती है, ये सारी चीजें डिस्कस की थी। यदि आपने नहीं देखी है तो प्लीज प्रीवियस वाला वीडियो लेक्चर देखें, क्योंकि उसी से ही कनेक्शन होते हुए सारी चीजें आगे चलती रह रही है। क्लियर? तो अगले वाला जो वीडियो लेक्चर है वो देखें। आज के वीडियो लेक्चर्स के अंदर हम कॉम्प्लेक्स नंबर का मॉड्यूलेशन देखने वाले हैं और इसके साथ साथ मैं बात करूं यहां पर तो कॉन्जुगेट भी देखने वाले हैं। तो पहले हम बात करने वाले हैं किसके बारे में, यहां पर मॉडुलस के बारे में बात करने वाले हैं। यस, किसके बारे में बात करेंगे? मॉडुलस के बारे में बात करेंगे। मॉडुलस क्या होता है जरा देखें। देखिए, मैं बात करूं यहां पर तो आपके पास कोई भी कॉम्प्लेक्स नंबर को रिप्रेजेंट करने का तरीका क्या होता है, जरा बात करें यहां पर तो होता है z is equal to a plus iota b। Yes, z is equal to क्या होता है, a plus iota b होता है। क्लियर? अच्छा देखिए, यहां पर मुझे क्या करना है, इसका मॉड्यूलस निकालना है। मॉड्यूलस का मतलब मैं आपको थोड़ा सा समझाऊं यहां पर, तो मॉड्यूलस क्या होता है, एक आपके पास इसकी वैल्यू होती है, मतलब बात करें यहां पर एक आपके पास यहां पर रियल नंबर होता है, मतलब इसका जो रिप्रेजेंट करने का एक रियल नंबर। जस्ट लाइक आप जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे तो आपको ये पता चलेगा कि ये a प्लस आयोटा बी जो है आपके पास, इसके आपके पास क्या है, आपके पास कोऑर्डिनेट्स निकल सकते हैं। मतलब मैं बात करूं यहां पर, ये आपके पास क्या है, एक कोऑर्डिनेट फॉर्म के अंदर रिप्रेजेंट किया जा सकता है। जस्ट लाइक मैंने आपको बोला था कि आपके जो रियल नंबर्स होते हैं यहाँ पर, वो रियल नंबर को आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर नंबर लाइन के ऊपर रिप्रेजेंट कर सकते हैं। जस्ट लाइक यहाँ पर zero, then one, then two, then three, clear, इस तरह से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। इसी तरह से इमेजिनरी नंबर को भी आप नंबर लाइन के ऊपर रिप्रेजेंट कर सकते हैं। अब वो नंबर लाइन कौन सी होगी, तो वो नंबर लाइन आपके पास होने वाली है इमेजिनरी नंबर लाइन। तो वो आप क्या करेंगे, इमेजिनरी जो नंबर लाइन है उसके ऊपर क्या करेंगे, आप यहां पर रिप्रेजेंट करेंगे। क्लियर? अब इमेजिनरी नंबर लाइन हो गई आपके पास, यहां पर बात करें, और एक रियल नंबर की नंबर लाइन हो गई यहां पर, तो इसके बीच में कहीं ना कहीं आपके पास ये जो जेड है, जेड मतलब बात करें ए प्लस आयोटा बी, वो कहीं ना कहीं तो होगा ही होगा। यस, वो कहीं ना कहीं क्या होगा, होगा ही होगा। मतलब मान लेते हैं यहां कहीं होने वाला है। क्लियर? अच्छा, इसकी ओरिजिन से जो डिस्टेंस होती है वही हम क्या देखते हैं, मॉडुलस के फॉर्म के अंदर देखते हैं। मॉडुलस का मतलब आप एक तरीके से इसलिए मान लीजिए, इसकी हम क्या करने वाले हैं, हम यहां पर इसकी एक फिक्स वैल्यू निकालने वाले हैं, या फिर मैं बात करूं आपके पास यहां पर एक आपके पास बात करें इसका एक रियल फॉर्म में निकालने वाला है कि रियल नंबर के अंदर इसकी डिस्टेंस कितनी रहने वाली है ओरिजिन से। क्लियर?
तो रहने वाली है, वो हम यहाँ पर देखने वाले हैं। क्लियर? तो यहाँ पर बात करें तो ये Modulus इसका क्या होने वाला है और Modulus को हम दिखाते किस तरह से है, जरा उसकी बात करें यहाँ पर। तो देखिए Modulus को जो दिखाने का जो तरीका होता है वो आपके पास क्या होता है, इस तरह से होता है। मतलब आपके पास कोई भी जेड होता है उसके ऊपर आगे पीछे आपके लगाए दो लाइंस लगा लें, ये आपके पास क्या दिखाएगी, Modulus को दिखाएगी। अब Modulus के अंदर इसका रिजल्ट क्या होता है जरा बात करें तो Modulus का जो रिजल्ट होता है जरा बात करें तो वो होता है रूट ऑफ आपके पास क्या होता है यहाँ पर ए स्क्वायर प्लस क्या होता है यहाँ पर बी स्क्वायर होता है। क्लियर? रूट ऑफ क्या होता है, A square plus B square होता है। अच्छा, आपके मन में आ रहा होगा सर यदि यहाँ पर आपके पास माइनस होता तो आप क्या करते, तो ये माइनस होता तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता। यहाँ पर ये देखिए आपके पास ए स्क्वायर प्लस आपके पास बी स्क्वायर ही मिलता, क्योंकि ये जो माइनस है वो माइनस बी में चला जाता और ये माइनस बी का होल स्क्वायर हो जाता तो आपको रिजल्ट क्या मिलता, प्लस ही मिलता। अच्छा, इस रिजल्ट को जरा गौर से देखें, यहाँ पर ये रिजल्ट आपको क्या दे रहा है, ये रिजल्ट हमें कुछ ना कुछ तरीके से लग रहा है कि ये पाइथागोरस थ्योरम है। यस, और जैसा कि मैंने आपको बताया था कि आपके पास रियल नंबर और इमेजिनरी नंबर को जब आप यहाँ पर एक प्लेन के ऊपर रिप्रेजेंट करते हैं तो कहीं ना कहीं आपको एक पॉइंट मिलने वाला होता है। क्लियर? कहीं ना कहीं आपके पास क्या होता है, पॉइंट मिलने वाला होता है। और इस पॉइंट के अंदर बात करूं तो ये आपके पास ए कॉमा बी के फॉर्मेट के अंदर रिप्रेजेंट करते हैं। यस, आगे आने वाले वीडियो लेक्चर्स के अंदर हम देखेंगे कि हमारा ये जो पॉइंट है, ये बात करिए जो कोऑर्डिनेट प्लेन के ऊपर ये जो पॉइंट है ये कैसे रिप्रेजेंट करने वाले हैं। यस, आगे आने वाले वीडियो लेक्चर्स के अंदर देखने वाला है। अच्छा देखिए यहाँ पे बात करूं तो ये क्या दिखा रहा है, ए कॉमा बी को दिखा रहा है। क्लियर? अच्छा, यहाँ पर मैंने आपको क्या बोला कि आपका जो Modulus होता है वो क्या होता है, इसकी ओरिजिन से डिस्टेंस होती है। क्लियर? अच्छा, यहाँ पे मैं क्या करूं, इसको यहाँ पर लेके आ जाता हूं इस तरह से और इसको यहाँ पे लेके चल जाता हूं। तो यहाँ पर मुझे क्या दिख रहा है, एक राइट एंगल ट्राइंगल दिख रहा है। इस राइट एंगल ट्राइंगल के अंदर बात करूं तो ये वैल्यू आपके पास क्या होने वाली है, बी होने वाली है। देन ये वाली वैल्यू बात करूं तो ए होने वाली है। और इसके बीच की ये जो डिस्टेंस है, ये जो आप डिस्टेंस देख रहे हैं, ये डिस्टेंस आपके लिए क्या होने वाली है, मान लेते हैं यहाँ पर एक आर डिस्टेंस होने वाली है। तो ये आर ही लिखा हुआ है आपके पास यहाँ पर, देखिए रूट ऑफ आपके पास बात करें A square plus B square लिखा हुआ है। क्लियर? तो बेसिकली बात करें Modulus के बारे में तो Modulus आपके पास क्या होता है, आपके पास जो आपके पास यहाँ पे बात करें कॉम्प्लेक्स नंबर जो होता है उस कॉम्प्लेक्स नंबर को आप किसी प्लेन के अंदर रिप्रेजेंट करते हैं तो प्लेन के अंदर रिप्रेजेंट करने पर ओरिजिन से जो उसकी डिस्टेंस होती है वही उसकी क्या होती है आपके पास फाइनल वैल्यू होती है Modulus. क्लियर? तो इसका रिप्रेजेंट करने का जो तरीका होता है जरा बात करें यहाँ पर तो रिप्रेजेंट करने का तरीका क्या होता है, रूट्स ऑफ आप बात करें A square plus B square होता है। क्लियर? अच्छा, एक एग्जांपल देख के बताता हूं मैं यहाँ पर, देखिए कैसे कर सकते हैं हम यहाँ पर। तो बहुत ही आसान तरीका, जस्ट लाइक मैं यहाँ पर लेता हूँ z is equal to मैं बोल रहा हूँ यहाँ पर थ्री प्लस फोर आयोटा। यस, क्या लिखा मैंने यहाँ पर, थ्री प्लस फोर आयोटा। अब मैंने आपसे पूछा कि इसका Modulus क्या हो सकता है, तो आपने बोला mod of z is equal to root of आपने क्या लिखा यहाँ पर थ्री का स्क्वायर प्लस यहाँ पे लिखा आपने फोर का स्क्वायर लिख दिया। अच्छा देखिए थ्री का स्क्वायर की बात करूं तो थ्री का स्क्वायर क्या होता है, नाइन होता है। देन फोर का स्क्वायर आपके पास क्या होता है, सिक्सटीन होता है। देन आपके पास रूट ऑफ क्या हो गया यहाँ पर ट्वेंटी फाइव हो गया। एंड रिजल्ट के अंदर बात करूं तो आपके पास क्या हो गया यहाँ पर फाइव हो गया। यस, रिजल्ट के अंदर क्या हो गया, फाइव हो गया।
और 5 आपके पास क्या होता है, एक रियल नंबर निकल के आता है। इस चीज का जरा ध्यान रखिएगा। देखिए Modulus हमेशा क्या निकल के आता है, यहाँ पर बात करें एक रियल नंबर निकल के आता है। क्लियर समझ आ गया यहाँ पर? ओके, देखिए आपने Modulus आपने फर्स्ट चैप्टर के अंदर भी देखा था। यस, बात करें यहाँ पर उसके अंदर क्या होता है कि यदि आप कोई भी नेगेटिव वैल्यू डालते हैं तो रिजल्ट में आपको क्या मिलता है, ऑलवेज एंड ऑलवेज क्या मिलता है, पॉजिटिव वैल्यू मिलती है। क्लियर, ये चीज हमने देख रखी है। ओके, और यहाँ पे बात करें कॉम्प्लेक्स नंबर के अंदर Modulus की बात करूं तो कॉम्प्लेक्स नंबर के अंदर मॉड्यूलेशन क्या देता है, यहाँ पर एक डिस्टेंस देता है आपको यहाँ पर। क्लियर, क्या देता है आपका, एक डिस्टेंस देता है। क्लियर समझ आ गया यहाँ पर। चले नेक्स्ट यहाँ पर, तो चले यहाँ पर अब Conjugate के बारे में बात करते हैं। यहाँ पर किसके बारे में बात कर रहे हैं, Conjugate के बारे में, कि Conjugate क्या होता है। देखिए Conjugate के बारे में बात करूं यहाँ पर तो मान लेते हैं आपके पास क्या है, एक जेड है। यस, जेड क्या है आपका, जेड है। यहाँ पर लिखा मैंने ए प्लस आयोटा बी, क्या लिखा है यहाँ पर, ए प्लस आयोटा बी। अच्छा, यहाँ पे मैं बात करूं Conjugate के बारे में कि Conjugate क्या होता है, जरा बात करें यहाँ पर तो Conjugate आपके पास कुछ नहीं होता है। जरा यहाँ बात करें आपके पास होता है जेड बार। यस, क्या होता है यहाँ पर, जेड बार होता है। और ये जेड बार क्या है, जरा बात करें यहाँ पर तो जेड बार आपके पास है यहाँ पर ए माइनस आयोटा बी, मतलब आपके पास जो आयोटा है उसको आपको क्या करना पड़ता है, नेगेटिव करना पड़ता है, तो वो आपके पास क्या कहलाता है, जेड बार कहलाता है। और ये जेड बार ही आपके पास क्या कहलाता है, Conjugate कहलाता है। क्लियर, तो ये आपके पास क्या कहलाता है, ए माइनस आयोटा बी कहलाता है। क्लियर, तो ये आपके पास क्या है, जेड अपॉन, यहाँ पे बात करें जेड बार आपके पास क्या है, यहाँ पे बात करें जेड बार आपके पास क्या है, Conjugate है, किसका, जेड का। मतलब आपके पास आयोटा को माइनस आयोटा की फॉर्म के अंदर रिप्रेजेंट करें तो वो आपके पास क्या कहलाता है, Conjugate कहलाता है। क्लियर, अच्छा देखिए इनके बीच में एक रिलेशन होता है, वो रिलेशन क्या होता है जरा बात करूं यहाँ पर तो वो रिलेशन होता है z into z bar is equal to आपके पास क्या मिलता है, मॉडुलस ऑफ क्या मिलता है, जेड मिलता है। यस, क्या मिलता है आपको, मॉडुलस ऑफ जेड मिलता है। यस, कैसे मिलता है जरा देखिए यहाँ पर, आप इन दोनों का मल्टीप्लाई कर पाएंगे। क्लियर, और ये कैसा है वो भी हम यहाँ पर देखने वाले हैं। क्लियर, आप क्या करें, इन दोनों का मल्टीप्लाई कराइए, मतलब मैंने क्या किया, ए प्लस मैंने आयोटा बी का मल्टीप्लाई करवा दिया किससे, यहाँ पर बात करें ए माइनस आयोटा बी से, देन आपके पास देखिए क्या रिजल्ट मिलना, ए से ए मल्टीप्लाई किया तो आपके पास क्या हो गया, ए स्क्वायर हो गया। देन ए को बी से किया तो माइनस साइन के साथ आयोटा बी ए हो गया। देन इसके साथ करेंगे तो प्लस साइन के साथ यहाँ पर बात करूं ए एंड आयोटा बी हो गया यहाँ पर। देन बात करूं ये दोनों आपस में मल्टीप्लाई होंगे तो प्लस आपके पास क्या होगा यहाँ पर बी स्क्वायर आने वाला है। क्यों होने वाला है जरा देखिए, b into b b square हो गया और minus into minus iota into iota iota square मतलब माइनस वन हो गया and plus into minus minus हो गया तो माइनस और प्लस हो गया प्लस। क्लियर, देन आपके पास ये रिजल्ट मिल गया। अब जरा देखिए यहाँ पर बात करें तो ये दोनों आपके पास कैंसिल आउट हो गए और फाइनली रिजल्ट के बारे में बात करूं तो ए स्क्वायर प्लस क्या बन गया, बी स्क्वायर बन गया। और A square plus B square क्या होता है यहाँ पर बात करें तो ये होता है Modulus का स्क्वायर होता है।
यस, क्या होता है, मॉडुलस का स्क्वायर होता है। तो बेसिकली बात करें यहाँ पर तो आपके पास यहाँ पर ये फॉर्मेट में बन के आएगा। क्लियर क्लियर, तो ये आपके पास बन गया है। ओके, और ये जो प्रॉपर्टी है, जरा देखिए बात करूं यहाँ पर, तो ये प्रॉपर्टी आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आगे आने वाले सारे जो क्वेश्चंस हैं हम इसी प्रॉपर्टी से करने वाले हैं। क्लियर, ये प्रॉपर्टी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसे याद कर लीजिए कि क्या होता है आपके पास। यहाँ पर बात करें z into z bar is equal to क्या होता है, मॉडुलस z का क्या होता है, यहाँ पर स्क्वायर होता है। अब ये आई कहां से, कैसे हम देख सकते हैं यहाँ पर, तो एक तो तरीका है मैंने यहाँ पर बता दिया कि आप into z into z bar कीजिए, आपको मॉडुलस ऑफ क्या मिलेगा, जेड स्क्वायर मिल जाएगा। क्लियर, अब देखिए कैसे आती है, जरा बात करें यहाँ पर। यदि मैं बात करूं यहाँ पर जेड इनवर्स के बारे में, किसके बारे में बात करूं, जेड इनवर्स के बारे में, तो जेड इनवर्स का मतलब क्या होता है, यहाँ पर बात करें तो वन अपॉन क्या होता है, यहाँ पर बात करें ए प्लस आयोटा बी होता है। यस, क्या होता है आपके पास यहाँ पर ए प्लस आयोटा बी होता है। अच्छा देखिए ए प्लस आयोटा बी है, तो मैंने आपको पहले भी बोल रखा है कि डिनोमिनेटर के अंदर मुझे आयोटा पसंद नहीं है। बात करें यहाँ पर आपको फ्रैक्शंस का आयोटा पसंद नहीं है, आपको यहाँ पर बात करें रूट की वैल्यू पसंद नहीं है, देन आप यहाँ पर क्या करते हैं, यहाँ पर आप करते हैं रेशनलाइजेशन। यस, यहाँ पे क्या करते हैं, रेशनलाइजेशन करते हैं। देन आप क्या करते हैं, प्लस है तो यहाँ पे ले लूं माइनस, तो माइनस आयोटा बी कर देता हूं, और यहाँ पे बात करूं ए माइनस आयोटा बी कर देता हूं। क्लियर, देन यहाँ पे बात करें तो ऊपर की तरफ आपके पास क्या बन गया, ए माइनस आयोटा बी बन गया है। नीचे की तरफ बात करूं आपके पास तो देखिए यहां पर देखिए a plus b and a minus b दिख रहा है मुझे। अच्छा देखिए ए प्लस बी और ए माइनस बी क्या होता है, a square minus b square होता है। तो यहां से आपको क्या मिलेगा, ए स्क्वायर मिलेगा माइनस साइन के साथ आयोटा बी का होल स्क्वायर मिलने वाला है। क्लियर, अच्छा देखिए ए माइनस बी क्या है, ए माइनस बी को मैंने बता दिया कि वो क्या है, एक जेड इनवर्स है। क्या है आपके पास यहाँ पर, जेड के ऊपर बार लगा हुआ है, जेड इनवर्स है, यहाँ बात करें कॉन्जुगेट है आपका जेड का। ओके, एंड इसके रिजल्ट की बात करें, इसके रिजल्ट की, तो देखिए ए स्क्वायर आने वाला है, देन आपके पास सबसे पहले ए स्क्वायर आ गया। देन देखिए यहां पर iota b square, iota iota और बी का होल स्क्वायर है, तो iota square minus one, then b का स्क्वायर हो गया बी स्क्वायर, माइनस वन और माइनस मिलके क्या हो गया, प्लस हो गया। देन यहां पे आपको मिल गया प्लस, आपके पास मिल गया बी स्क्वायर। अच्छा ये क्या लिखा हुआ है, a square plus b square. ये आपके पास देखिए पहले बात करूं यहाँ पर जेड इनवर्स लिखा है, इक्वल टू लिखा है, जेड बार लिखा हुआ है। देन मैं बात करूं यहां पर तो आपके पास क्या लिखा है, जरा बात करें, ये मॉडुलस ऑफ जेड का होल स्क्वायर लिखा हुआ है। क्या लिखा हुआ है, मॉडुलस ऑफ जेड का होल स्क्वायर लिखा हुआ है। अब मॉडुलस ऑफ जेड के होल स्क्वायर को इधर लेके चलूं और जेड स्क्वायर जेड इनवर्स को इधर लेके चलता हूं। देखिए यहां पर क्या रिजल्ट मिलता है, जरा देखें, मॉडुलस ऑफ जेड का whole square is equal to z के ऊपर बार लगाया और जेड के ऊपर क्या लगा दिया, इनवर्स लगा दिया। अब ये इनवर्स है तो ऊपर चला जा सकता है, यस जा सकता है ना। तो ये जाने के बाद देखिए क्या बना यहाँ पर, जेड का square is equal to modulus of z का square is equal to z bar upon क्या हो गया, जेड हो गया। क्लियर, और ये हमारे पास क्या हो गया, फाइनली रिजल्ट हो गया।
क्लियर समझ आ गया यहाँ पर? तो आप इस तरह से अपना यहाँ पे प्रूफ दे सकते हैं। लेकिन मैं आपको क्लियर कह रहा हूं ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कंडीशंस है, आगे आने वाले जितने भी क्वेश्चंस हैं हम इनमें से इनका यहाँ पर यूज करने वाले हैं। क्लियर समझ में आ रहा है यहाँ पर? ओके, बढ़े आगे यहाँ पर। अब देखिए यहाँ पर हमने क्या निकाला है, मॉडुलस ऑफ जेड निकाला है, और मॉडुलस ऑफ जेड की बात करूं यहाँ पर तो वो क्या है आपके पास, root of a square plus आपके पास बी स्क्वायर है। क्लियर? अब हम क्या करेंगे, इसकी कुछ प्रॉपर्टी को डिस्कस करेंगे। यस, और वो प्रॉपर्टीज क्या है जरा देखें यहाँ पर, या फिर मैं बात करूं यहाँ पर कुछ आइडेंटिटीज को डिस्कस करेंगे, वो क्या है जरा देखें। जरा मैं बात करूं यहाँ पर कि आपके पास मॉडुलस आपके पास z1 one into Z two है, मतलब z1 into Z two का क्या है, मॉडुलस है। तो आप क्या कर सकते हैं, दोनों के मॉडुलस आप अलग अलग निकालें, देन आप क्या करें यहाँ पर दोनों के मॉडुलस आप क्या कर सकते हैं, मल्टीप्लाई कर सकते हैं, तो भी आपका जो रिजल्ट है वो क्या मिलेगा, सेम मिलेगा। क्लियर? ये बहुत इंपॉर्टेंट कुछ प्रॉपर्टीज है जिनको हमें ध्यान रखना है यहाँ पर कि जब मॉडुलस आपके पास यहाँ पर दो नंबर का मल्टीप्लिकेशन करके मॉडुलस निकाल रहे हैं आप यहाँ पर दो आपके पास कॉम्प्लेक्स नंबर का, तो आप क्या करें, दोनों का मॉडुलस आप अलग अलग निकाल के क्या कर सकते हैं, मॉड कर सकते हैं। आगे आने वाली जब हम कॉम्प्लेक्स नंबर के क्वेश्चंस करेंगे ना, तब हमारे पास ये कहीं ना कहीं आपके पास इंट्रोड्यूस होने वाली है, तो हम क्या करेंगे, इसका यूज करेंगे। क्लियर? अच्छा देखिए यहाँ पे बात करें Z1 divide by Z2 है और इसका प्रॉपरली पूरा मॉड्यूलेशन है, तो आप क्या कर सकते हैं, Z1 का अलग मॉड्यूलेशन निकाल सकते हैं, Z2 का अलग मॉड्यूलेशन निकाल सकते हैं, देन यहाँ पे क्या कर सकते हैं, दोनों का अलग अलग कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे कंडीशन क्या वर्क करती है, कंडीशन ये वर्क करती है कि मॉडुलस ऑफ Z2 जो है वो जीरो नहीं होना चाहिए, Z2 तो है वो भी आपके पास जीरो नहीं होना चाहिए। ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट कंडीशन है, क्योंकि यदि आपके पास ये जीरो हो गया, ये जीरो हो गया तो इसका मतलब क्या हो गया, ये कहां ले जाएगा, ये टेंडिंग टू इंफिनिटी ले जाएगा, और टेंडिंग टू इंफिनिटी में हमारा क्वेश्चन गलत हो जाएगा। देन हमारे लिए इसलिए जरूरी है कि हमें क्या करना है, ये Z2 को जीरो नहीं बनाना है। क्लियर? अच्छा देखिए बात करें कॉन्जुगेट से रिलेटेड, देखिए कॉन्जुगेट के अंदर क्या होता है, जरा बात करें Z1 into Z2 का एक बार लगा हुआ है सिंगल, देन आप क्या कर सकते हैं, Z1 का बार अलग कर सकते हैं, Z2 का बार अलग कर सकते हैं। क्लियर? ये प्रॉपर्टी आप आगे जाते हुए और भी देखेंगे जब आप यहाँ पर इंजीनियरिंग सेक्शन के अंदर आ जाएंगे, तो आपके पास डी चैप्टर है आपके पास, उसके अंदर बात करें तो डी मॉर्गन जो थ्योरम्स होती है वो इसी के ऊपर बेसिस होती है। क्लियर? तो यहाँ पे बात करें तो देखिए आपका Z1 into Z2 का बार लगा रखा है, तो Z1 का बार अलग हो जाएगा, Z2 का बार अलग हो जाएगा। यही चीज हम बात करें प्लस के अंदर भी, तो प्लस के अंदर भी आपके पास प्लस और माइनस के अंदर भी क्या करेगा, सेम वर्क करने वाला है। क्लियर? और बात करें डिवाइड के अंदर भी तो आपके पास क्या करेगा, सेम वर्क करेगा। क्लियर? ये कुछ प्रॉपर्टीज है जो आगे आने वाले वीडियो लेक्चर्स में हमारे लिए काम आने वाली है। क्लियर? तो आई थिंक क्लियर समझ में आ चुका होगा कि कॉन्जुगेट किसे कहते हैं और मॉडुलस किसे कहते हैं। तो अब हम मिलेंगे हमारे अगले वीडियो लेक्चर्स के अंदर, जहां पर हम क्या करेंगे, कॉम्प्लेक्स नंबर के कुछ क्वेश्चंस करेंगे। क्लियर? तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो लेक्चर के साथ, तब तक आप हमारे साथ बने रहिए। Thank you for watching this video.